जय श्री राम। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। मैं पंडित आशीष शर्मा लेकर आया हूं शनिदेव के गोचर से संबंधित एक बहुत अहम जानकारी। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मिथुन राशि और तुला राशि वालों को शनि की ढैया चल रही है। शनि की ये ढैया समाप्ति की तरफ है, क्योंकि शनिदेव 29 अप्रैल 2022 को शनि की ढैया से मुक्त कर देंगे मिथुन और तुला राशि वालों को। अब शनि का गोचर यानी राशि से देखने के अनुसार पता लगता है कि आपकी राशि से शनि का जो गोचर है वो किन स्थानों पे है और उस गोचर पर चलने के कारण आपको वो साढ़े साती दे रहा है या शनि की ढैया दे रहा है। क्योंकि ये शनि की साढ़े साती और शनि का गोचर है, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि आप अपनी कुंडली में ये अवश्य चेक कराएं कि कुंडली में शनिदेव की स्थिति कैसी है, क्योंकि शनिदेव साढ़े साती हो या ढैया हो, उसके अंदर राजा और रंक दोनों ही बनाने में सक्षम होते हैं। क्योंकि कुंडली में शनिदेव देखना जरूरी है कि वो कितने प्रबल हैं। बहुत से लोगों को सुना होगा कि शनिदेव ने साढ़े साती में बहुत कुछ दिया, लेकिन बहुत कुछ ले भी लिया, ऐसा भी आपने बहुत लोगों से सुना होगा। यानी कहीं ना कहीं सभी के लिए समान सूत्र लगाना गलत है। कुंडली में यह देखना बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है कि शनिदेव कितनी प्रबल अवस्था में है। क्या मुझे शनि की साढ़े साती अच्छी है, क्या मेरे लिए शनि की ढैया अच्छी रहने वाली है, वो निर्भर करता है आपकी कुंडली में शनि की स्थितियों पर भी। तो उसको भी चेक कराना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सभी की कुंडली हमारे पास नहीं हो सकती, इसलिए हम लाते हैं गोचर से संबंधित स्थितियां कि आपकी राशि से शनिदेव कैसे फल देने वाले हैं, आपकी राशि से शनि की ढैया कैसी रहेगी, आपके लिए साढ़े साती कैसी रहेगी, यह सब गोचर का विषय होता है। आज के इस वीडियो में मुख्य रूप से हम बात करेंगे कि मिथुन और तुला राशि वालों के लिए ये शनि की जो ढैया चल रही है, इसके अंतिम चार महीने यानी जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल के महीने कैसे होने वाले हैं, कैसा होगा प्रभाव शनिदेव की ढैया जाते जाते, क्या आपको राहत देकर जाएगी या आपके लिए चिंता का विषय बनाएगी। जिसमें सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं मिथुन राशि से। देखिए, मिथुन राशि से शनिदेव राशि से सब अष्टम और नवम दो स्थानों के मालिक होते हैं। जब गोचरवश यानी आपकी राशि या आपके चंद्रमा से शनिदेव राशि से अष्टम में ट्रांजिट करते हैं, गोचर करते हैं, तो उसको कहते हैं कि उस राशि के लिए शनि की ढैया शुरू हो गई, जैसी कि मिथुन राशि वालों आपको चल रही है। शनिदेव जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल के महीने में राशि से अष्टम में चलेंगे, जहां 20 जनवरी तक इनका गोचर चंद्रमा के नक्षत्र में चलेगा, तब तक तो स्थितियां ठीक दिखाई दे रही हैं, कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं है। लेकिन मैं आपको यहां सावधान भी करना चाहूंगा और चेतावनी भी देना चाहूंगा। देखिए, शनिदेव आपकी राशि से अष्टम में हैं और अब शनि का नक्षत्र यानी शनि मंगल के नक्षत्र में प्रवेश करेंगे 20 जनवरी से लेकर 29 अप्रैल तक। यह होगा मंगल का धनिष्ठा नक्षत्र। आपकी राशि से मंगल शत्रु है और शनि और मंगल भी आपस में मित्रता नहीं रखते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा सावधान है कि एक ग्रह जो राशि से अष्टम में चल रहा हो वो नेचर में अशुभ है, क्योंकि शनिदेव को नेचर में अशुभ ग्रह कहा गया है। वहीं वो अपने शत्रु मंगल के नक्षत्र में है और आपकी राशि से भी परम शत्रु कहलाता है मंगल, क्योंकि आपकी राशि से मंगल छठे घर के मालिक हैं। जब छठे का मालिक ग्रह मंगल और शनि उसके नक्षत्र में चल रहे हों, वो भी अष्टम भाव में, राशि से आठवें में, तो क्या करना है, इन चार महीने सावधान रहना है। किसी प्रकार का झगड़ा झंझट ना हो जाए, कोई बीमारी ना लग जाए, कोई रोग चोट एक्सीडेंट आपके जीवन में ऐसा ना आ जाए जो आपको तीन चार महीने परेशान कर दे। किसी प्रकार का कर्जा नहीं लेना है, किसी नए काम को शुरू करने के लिए आपको अवॉइड करना है। आपको अप्रैल के महीने तक कोई भी नया काम नहीं करना, कोई नया इन्वेस्टमेंट नहीं करना, अपने पैसे को खराब जगह लगाने से बचना होगा आपको, नहीं तो किसी प्रकार के झगड़ा झंझट शत्रु पीड़ा के द्वारा आपके पैसे की हानि हो सकती है, आपको कार्य क्षेत्र में नुकसान मिल सकता है। वाहन चलाने में विशेष सावधानी बरतनी होगी। किसी भी प्रकार की परेशानियों से स्वयं को बचाना होगा कि ऐसा नहीं चलते चलते गिर जाऊं, फिसल ना जाऊं, मुझे चोट ना लग जाए। सड़क देर देख के पार करनी है, यानी किसी भी प्रकार की लापरवाही, चाहे वो व्यापार के क्षेत्र में हो, चाहे नौकरी के क्षेत्र में हो, पैसे के क्षेत्र में हो या स्वास्थ्य के क्षेत्र पर, आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देने की यहाँ ज़रूरत है, क्योंकि इस बार शनिदेव राशि से अष्टम में भी होंगे, मंगल के नक्षत्र में भी चलेंगे और वो मंगल का नक्षत्र यानी मंगल ग्रह शनि और बुध यानी आपकी राशि के मालिक दोनों के लिए अच्छा नहीं है। तो ये विशेष सावधानी आपके लिए है। ऐसे समय में शनिदेव और हनुमान जी दोनों की उपासना आप कीजिएगा, क्योंकि राशि से अंतिम चरण भी चल रहा है, यानी आपकी राशि से ढैया अंतिम छोर की तरफ जा रही है, लेकिन उसने इस बार गलत नक्षत्र में प्रवेश किया है जो कि आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। इसलिए मेरी चेतावनी को आप ध्यान रखिएगा और थोड़ा सावधान रहिएगा, पूजा पाठ अवश्य करते रहिएगा। अब मैं बात करता हूं तुला राशि वालों के लिए स्थितियां कैसी रहेंगी कि तुला राशि से तो चौथे घर में शनि है। जब राशि से चौथे में आए तो इसको कुछ लोग कंटक शनि कहते हैं, कुछ लोग शनि की ढैया कहते हैं।
क्योंकि राशि से चौथे घर में गया हुआ शनि एज ए अशुभ ग्रह, कि भैया राशि से चौथे घर में अगर अशुभ ग्रह आता है तो पारिवारिक चिंताएं बढ़ती हैं, मन के अंदर उदासी, खिन्नता, परेशानी बढ़ जाती है, ऐसा शास्त्र में लिखा हुआ है। लेकिन एक तरफ शास्त्र ये भी कहता है कि जब राशि से चौथे घर में कोई ग्रह स्वराशि का होके बैठे, जैसे शनिदेव या स्वराशि के होके बैठे हैं, तो ऐसा ग्रह इन सारी परेशानियों को अवॉइड भी करता है। राशि से चौथे घर में शनि है तो भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी के लिए अच्छा है, सुख साधनों के लिए अच्छा है। लेकिन जहां शनि अशुभ ग्रह हैं, नेचुरल अशुभ ग्रह हैं, इनके स्वभाव में अशुभता, यानी जो भी चीज आपको ये देंगे थोड़ा परेशान करके देंगे। चतुर्थेश चौथे ही घर में है राशि से तो देंगे जरूर, लेकिन कहीं ना कहीं मन में बेचैनी और तंगी जरूर रहेगी, किसी ना किसी प्रकार से आप परेशान जरूर रहेंगे, मन के अंदर चिंता रहेगी परिवार के लोगों के लिए मैं उतना नहीं दे पा रहा हूं जितना मैं अपने परिवार को देना चाहता हूं, इतनी मेहनत कर रहा हूं उसके बाद भी मैं उम्मीदों पर खरा नहीं उतर पा रहा हूं। ऐसी स्थितियां भी इसी कॉम्बिनेशन से होती हैं। अब शनिदेव जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल इस दौरान मंगल के नक्षत्र में रहेंगे और ये मंगल आपकी राशि से दूसरा और सप्तम का मालिक है। दूसरे से जहां से हम धन की स्थिति को देखते हैं, वहीं सप्तम से हम पति या पत्नी से संबंधित स्थितियां, उनसे मिलने वाला सहयोग, पद प्राप्ति, व्यापार की स्थिति को देखते हैं। आपकी राशि से ये दोनों ही स्थान बेहतर हैं। जहां मंगल धनदायक हो रहे हैं तो वहीं मंगल सप्तम भाव पति या पत्नी से संबंधित सहयोग की स्थिति को देने वाले हो जाएंगे। व्यापारिक स्थिति बेहतर होगी, पद प्राप्ति होगी, किसी प्रकार का प्रमोशन मिलने की संभावनाएं भी आपके लिए बढ़ जाएंगी, क्योंकि शनि सप्तमेश राशि से सप्तम के मालिक मंगल के नक्षत्र में है और राशि से दशम को दृष्टि भी दे रहे हैं। इसका मतलब शनि ने धन भाव से, पद प्राप्ति भाव से और पब्लिक इमेज यानी सेवंथ हाउस, इन सभी से संबंध बनाया है और शनि का नक्षत्र भी बेहतर हो गया। इसका मतलब तुला राशि वालों के लिए जो शनि की ढैया के अंतिम चार महीने हैं ये बेटर हो जाएंगे। ये धन के लिए, कार्यक्षेत्र के लिए, व्यवसाय के दृष्टिकोण से काफ़ी बेहतर सिचुएशंस को दिखा रहे हैं। यानी शनिदेव जब मंगल के नक्षत्र में प्रवेश करेंगे तो वो अंतिम चार महीने आपके लिए होंगे बहुत ज़्यादा सुखदाई, आपको किसी प्रकार की चिंता की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मिथुन राशि वालों, आपको सावधान होने की ज़रूरत है, नहीं तो समस्या में फंस जाएंगे। इसलिए जो पूजा पाठ आपको बताई है वो कीजिएगा, बाकी शनिदेव आप पर अवश्य कृपा करेंगे ही करेंगे। तो ये था मेरा आज का विषय कि मिथुन राशि और तुला राशि वालों के लिए शनिदेव की जो ढैया चल रही है उसके अंतिम चार महीने, क्योंकि शनिदेव की ढैया खत्म होने वाली है, कैसे रहेंगे वो आपके लिए, कैसे होंगे फल, किन बातों के रखना आपको ध्यान, उसके बारे में विस्तृत जानकारी मैंने आपको दी है। फिर से नए विषय के साथ आपके सामने हाजिर होऊंगा मैं, तब तक के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। जय श्री राम।